हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने channel HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Electrical Safety के toolbox talk मीटिंग के बारे में। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि किसी भी एक्टिविटी को करने से पहले हमें toolbox talk जो मीटिंग है वो कंडक्ट करनी होती है। तो आज हम यहाँ पर इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी के बारे में बात करने वाले हैं कि अगर वो एक्टिविटी अगर आपको स्टार्ट करनी है तो स्टार्ट करने से पहले जो है वर्कर लोगों को Electrical Safety के बारे में जो है आपको बताना होता है। जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी यानी कि क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी में जब भी आप काम करते हो तो उसमें जो है क्या हज़ार्ड इन्वॉल्व हो सकते हैं, उसके लिए क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं, पाथ ऑफ करंट क्या होता है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको toolbox talk के ज़रिए देनी होती है।
इलेक्ट्रिसिटी ये बहुत ही बड़ा खतरा है, उसमें आदमी की जान भी जाती है। तो इस खतरे से बचने के लिए हमें उसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। इलेक्ट्रिसिटी क्या है, वो कैसे फंक्शन करता है, उसके हज़ार्स क्या है, इसके बारे में अगर हमें पता चल गया तो हम ये जो होने वाला खतरा है उसे रोक सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी यानी कि होता क्या है और वो कैसे काम करता है। इलेक्ट्रिसिटी एक फ्लो है एनर्जी का जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाता है। उसके लिए सोर्स ऑफ पावर की ज़रूरत होती है, खास तौर से जनरेटिंग स्टेशंस। इलेक्ट्रिसिटी में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो फ्लो करते हैं, ट्रैवल्स करते हैं थ्रू अ कंडक्टर, और वो ट्रैवल कहाँ पर करते हैं तो एक क्लोज सर्किट में ट्रैवल करते हैं। अब देखते हैं कि Electrical injuries क्या है। There are two main types of electrical injuries. Electrical injuries के टोटल दो मेन टाइप्स होते हैं, एक होता है डायरेक्ट और दूसरा होता है इनडायरेक्ट। तो डायरेक्ट में क्या होता है, electric shock की वजह से इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है या फिर डेथ भी हो सकती है। और फिर है electric shock और उसके बाद आता है बर्न्स यानी कि जलना। और दूसरा जो टाइप है वो है इनडायरेक्ट, उसमें आता है फॉल्स, मतलब electric shock लगा और electric shock लगने से आदमी को कुछ नहीं हुआ, लेकिन उस electric shock लगने से वो आदमी ऊंचाई से नीचे गिर गया, जिसके कारण मान लो उसको गंभीर चोट आई या फिर उसकी डेथ हो गई, तो वो इनडायरेक्ट आएगा। जो इलेक्ट्रिकल शॉक है वो हमें कब रिसीव होता है? जब इलेक्ट्रिकल करंट हमारे बॉडी से जब पास होता है तब हमें electric shock जो है वो रिसीव होता है। अब देखते हैं कि शॉक की सेवरिटी क्या है। तो शॉक की जो सेवरिटी है वो तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। सबसे पहला है उसका पाथ, फिर है अमाउंट ऑफ करंट और थर्ड है ड्यूरेशंस। तो फर्स्ट वन है पाथ, यानी कि path of current through the body, मतलब जो electric shock लगा है वो कौन से पाथ से आपके बॉडी में जा रहा है, जैसे कि आपके हाथ से या फिर पैर से, सर से, बॉडी का जो भी पाथ है उस पाथ के ऊपर डिपेंड करता है। सेकंड है अमाउंट ऑफ करंट, यानी कि जो करंट लगा है वो कितने अमाउंट में आपके बॉडी में फ्लो कर रहा है, जैसे कि एम्पियर्स, कितने एम्पियर्स है, थर्टी एम्पियर्स है, फोर्टी एम्पियर्स है, हंड्रेड एम्पियर्स है, उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। और थर्ड है ड्यूरेशंस, यानी कि जो शॉक लगा है और जो करंट आपके बॉडी में पास हो रहा है उसकी लगभग जो है वो ड्यूरेशंस कितनी है, इसके ऊपर शॉक की सेवरिटी डिपेंड होती है।
आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि जिसका लो वोल्टेज है, इसका मीनिंग ये नहीं है कि उसका हज़ार्ड लो है, उसका जो हज़ार्ड है वो ज़्यादा भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है इन तीन चीज़ों के ऊपर कि कौन से पास से जो है वो करंट पास हो रहा है, उस करंट का जो है वो अमाउंट कितना है जो आपके बॉडी में पास हो रहा है और कितने ड्यूरेशन तक वो पास हो रहा है। अब देखते हैं कि path of current flow in body, body के थ्रू जो करंट फ्लो होता है उसके लिए जो मोस्ट क्रिटिकल पाथ है वो है आपका हार्ट। यानी कि हार्ट के थ्रू अगर मान लो कोई करंट अगर पास हो रहा है तो उसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है। जैसे कि contact from hand to hand, एक हैंड से अगर मान लो आपको electric shock लगा और दूसरे हैंड से भी आपको electric shock लगा तो उसके बीच में जो आपका हार्ट आता है तो उस इलेक्ट्रिकल शॉक की वजह से जो है आपका जो हार्ट है उस करंट पासिंग फ्लो में आ रहा है, तो उसका इम्पैक्ट जो है वो सबसे ज़्यादा हो जाता है। सेकंड है हैंड टू फुट, यानी कि अगर आपका हाथ ऊपर में है और वहाँ पर आपको electric shock लगा है और नीचे में भी जो है वो इलेक्ट्रिकल शॉक जो है वो फ्लो हो रहा है तो उस बीच में जो है आपका हार्ट आता है, तो उस वजह से आपके हार्ट के ऊपर जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है। और थर्ड है हेड टू फुट, यानी कि आपके सर और आपके पैरों के बीच में जो आपका हार्ट आता है उसके बीच में अगर मान लो करंट फ्लो हो रहा है तब भी आपके हार्ट के ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है। यानी कि पहला क्या है, contact from hand to hand, second है हैंड टू फुट और थर्ड है हेड टू फुट। अगर मान लो कांटेक्ट जो हो रहा है वो फुट टू फुट हो रहा है या फिर अदर एरियाज में जहां पर आपका हार्ट नहीं आ रहा है तो वहां पर जो है आपके ऊपर जो इम्पैक्ट होने वाला है electric shock की वजह से वो कम हो सकता है, यानी कि उसकी जो सेवरिटी है वो कम हो सकती है। देखते हैं कि इलेक्ट्रिकल शॉक जो है वो कितने हद तक डेंजर है। अब देखिए कि जो करंट है वो 10 मिली एम्पेयर के ऊपर अगर है तो उसकी वजह से जो है वो पैरालाइज हो सकता है या फिर आपकी जो मसल्स है वो फ्रीज हो सकती है। अगर मान लो कि करंट जो है वो 75 मिली एम्पियर के ऊपर है तो क्या हो सकता है कि आपके जो हार्ट बीट्स है वो रैपिडली जो है वो पंपिंग कर सकते हैं या फिर अच्छी तरह से वो पंपिंग नहीं करेंगे और जिसकी वजह से कुछ मिनटों में ही डेथ हो सकती है जब तक आपके पास डिफिब्रिलेटर नहीं आता। डिफिब्रिलेटर तो आपको पता ही होगा, यानी कि एईडी। जब भी आपके हार्ट बीट्स या फिर आपकी जो सांसें हैं वो रुक जाती है तब आपके ऊपर एईडी अप्लाई किया जाता है, जिसकी वजह से आपके हार्ट बीट्स और आपकी जो सांसें हैं वो रिकवर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब देखते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी के हजार्ड्स क्या है और उसके प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है। तो हजार्ड है इनएडिक्वेट वायरिंग, अगर वायरिंग अगर अच्छी नहीं रही तो आपको electric shock लग सकता है, वो एक हजार्ड है। एक्सपोज इलेक्ट्रिकल पार्ट्स, जो भी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स है वो अगर मान लो एक्सपोज हो चुका है तब भी वो एक हजार्ड है। वायर्स विद बैड इंसुलेशंस, जो भी वायर्स है उसका इंसुलेशन अगर प्रॉपर नहीं है तब भी आपको electric shock लग सकता है।
Ungrounded electrical system and tools, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम या फिर टूल्स आप यूज़ कर रहे हो वो अगर मान लो अनग्राउंडेड है वो भी एक हजार्ड है। ओवरलोडेड सर्किट्स, जो भी सर्किट्स के ऊपर आप काम कर रहे हो उसकी जो कैपेसिटी है वो मान लो 100 एम्पियर है और उसके ऊपर अगर आपने ज़्यादा लोड दे दिया तो वो ओवरलोड हो जाएगा, यानी कि ओवरलोड सर्किट हो जाएगा, वो भी एक हजार्ड है। Damage power tools and equipment, अगर आप डैमेज पावर टूल्स या फिर इक्विपमेंट का यूज़ करते हो तभी वो एक हजार्ड है। Using the wrong PPE and tools, जब भी आपको कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट में काम करना है उसके रिगार्डिंग अगर आपने पीपीई यूज़ नहीं की या फिर आपने गलती से दूसरा टूल्स यूज़ कर लिया तब भी वो एक हजार्ड है। ओवरहेड पावर लाइंस, ऊपर में जो भी पावर लाइंस है वो भी एक हजार्ड है। हमने जो भी हजार्ड्स देखे हैं वो सब जो है हजार्ड्स वो और भी खतरनाक हो जाते हैं जब वो वेट कंडीशंस में होते हैं, यानी कि पानी के कंडीशंस में अगर वो आते हैं। इसकी वजह से जो है वो burns injury, electric shock, fire, fire and explosion, arcing, ये सारे जो है वो इलेक्ट्रिकल हजार्ड्स हैं। आइए देखते हैं कि अब इसके प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है। तो सबसे पहला है कि प्रॉपर ग्राउंडिंग। जब भी आप कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट में काम कर रहे हो तो उसका आपको ग्राउंडिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। दूसरा है यूज़ जीएफसीआई, यानी कि ग्राउंड फॉल्ट सर्किट इंटरप्टर, या फिर आप ELCB का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि earth leakage circuit breaker. Use fuse and circuit breakers, जो भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस है उसमें आपको प्रॉपर जो है वो फ्यूज़ का इस्तेमाल करना है और सर्किट ब्रेकर का इस्तेमाल करना है। गार्ड लाइव पार्ट्स, जो भी इलेक्ट्रिकल का लाइव पार्ट्स है उसको गार्ड करना बहुत ही ज़रूरी है। लॉग आउट टैग आउट, जहाँ पर भी आप लाइव वायरिंग में काम कर रहे हो तो वहाँ पर आपको लॉग आउट टैग आउट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। Proper use of flexible cords, जो भी फ्लेक्सिबल कॉर्ड्स है उसका आपको सही से इस्तेमाल करना है। क्लोज सर्किट पैनल्स, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल पैनल्स है उसको क्लोज करके रखना है। अवॉइड वेट कंडीशंस, यानी कि वेट कंडीशंस में अगर मान लो आपको अगर काम करना हो उस वक्त आपको उस काम को अवॉइड करना है ताकि उस हादसे से आप बच सको। क्लोज इलेक्ट्रिक पैनल्स, जो भी इलेक्ट्रिकल पैनल्स है उसको ओपन कंडीशंस में नहीं रखना है, उसको क्लोज करके रखना है ताकि कोई भी अनऑथराइज पर्सन्स उसके साथ कांटेक्ट ना कर सके। और फिर है ट्रेनिंग, यानी कि जो भी पर्सन्स को लाइव वायरिंग में काम करना है वो बाकायदा ट्रेनिंग प्रोसेस से गुजरना है ताकि उस पर्सन्स को उस इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पता होना चाहिए कि वो इलेक्ट्रिसिटी होता क्या है और इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जो भी हजार्ड्स क्रिएट होते हैं उसको कैसे हैंडल करना है, उन सारी चीज़ों का उस पर्सन्स को पता होना चाहिए। वो बाकायदा आपको ट्रेनिंग में बताया जाता है कि इलेक्ट्रिसिटी क्या है, उसके हजार्ड्स क्या है और उसके प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है, और जब भी आप लाइव वायरिंग के साथ कांटेक्ट करते हो तब आपको उसके साथ कैसे डील करना है ताकि उसके वजह से जो होने वाले हजार्ड्स और रिस्क है उससे आप बच सको।
तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा Electrical Safety के tool box talk meeting के बारे में। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।